हेलो गाईज, वुलकुम बैक यार आज की विडियो में मैं आपको तीन ऐसे ओडियो डेटिंग एप्स के बारे में बताने वाला हूँ जिनको यूज करके आप फून से ही बहुत अच्छी क्वालिटी में ओडियो डेटिंग कर सकते हैं और इन एप्स में इतने सारे फीचर्स हैं कि आप अगर बहुत प्रोफेशनल लेबल की भी ओडियो डेटिंग करना चाहते हैं तो वो भी आप इन एप्स में कर पाएंगे इसके अलावा अगर आप एक बिगनियर हैं यानि आपको बहुत बेसिक लेबल की ओडियो डेटिंग अभी आती है तो आपके लिए भी एक गुड नीउस है कि इन तीनों एप्स में से एक एप ऐसा है जिसमें आप बहुत बिगनियर लेबल पे भी यानि बहुत ही आसानी से एक अच्छी क्वालिटी की ओडियो डिटिंग कर सकते हैं तो इसके बारे में जानने के लिए आपको बस वीडियो को लास्ट तक देखते रहना है अब चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो वैसे एक बहुत ही प्रोफेशनल आडियो डिटिंग एप है और जैसे किसी आडियो डिटिंग सौट्वेर में बहुत सारे फीचर्स होते हैं तो वही सारे फीचर्स आपको इस एप में भी मिल जाते हैं अगर आप चाहें तो बहुत ही एडवांस लेबल पे आप इस एप में आडियो डिटिंग कर सकते हैं और इन सब के अलावा इस एप में आपको नोईज रिमूवल का फीचर भी मिल जाता है जो कि अगेन एक अपने आप में बहुत बड़ा एडवांटेज है क्योंकि बहुत सारे आप में आपको नोईज रिमूवल का फीचर नहीं मिलता है उसके अलावा इस एप की एक और खास बात यह है दोस्तों कि जैसे आपको आप एक साथ ही डिट कर सकते हैं तो वो फीचर आपको इस एप में भी देखने को मिल जाएगा अब हम ज़रा इस एप में एक audio track इंपोर्ट कर लेते हैं तो यहाँ पर file इंपोर्ट करने के कही सारे options आप कही से भी कर सकते हैं अब audio इंपोर्ट हो जाने के बाद आपको यहाँ पर cut, copy, paste, stream यह सारे basic options तो मिली जाते हैं इसके अलावा इसमें और भी advanced features जैसे auto gain, high pass, low pass, DC offset यह सारे features भी मिल जाते हैं इसके अलावा amplify, normalize, compressor, equalizer, fade यह सारे options भी आपको देखने को मिल जाते हैं और इसमें बहुत essential noise removal का feature भी आपको मिल जाता है तो इसमें कई तरह के noise remove करने के options आपको मिल जाते हैं और आप आराम से यहापे click करके वो noise remove कर सकते हैं लेकिन guys मैं आपको बता देता हूँ कि despite इसमें बहुत सारे options आपको मिलते हैं noise remove करने के पर noise removal की जो quality होती है वो जादा अची नहीं होती यानि जादा noise remove नहीं होगा तो इससे आप बहुत कुछ जादा expect मत करना तो इस आप में आपको इस basic features के साथ-साथ advanced feature भी मिल जाते हैं और इनमें से कुछ बहुत important features को use करके भी आप बहुत अच्छी quality में audio editing कर सकते हैं और यह इसको एक बहुत ही अच्छा audio editor app बना देता है तो guys play store पे इसके 10 million plus downloads and 4.3 की rating है और इसको इस list में include करने का सबसे बड़ा reason यह है कि इसका interface बहुत simple and easy to use है तो कोई बहुत beginner level पे भी इसको अराम से use करके अच्छी audio editing कर सकता है और जैसा मैंने आपको इस वीडियो के starting में कहा था कि एक ऐसा app है जिस पे beginner label पे भी आप बहुत अच्छी quality की audio editing कर सकते है तो वो यही app है और आप इस app में कैसे अच्छी quality की audio editing कर सकते हैं इसके बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा फिलाल हम यहाँ plus का icon पे क्लिक करके जहाँ import track की option में जाएंगे और अपना जो audio track आपको edit करना है उसको import कर लेंगे अब audio track import हो जाने के बाद अगर आप इस track पे long press करेंगे तो यह कुछ options appear होंगे अब यहाँ अगर आप इन three dots पे क्लिक करेंगे तो आपको denoise का एक option मिलेगा और अगर आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपकी audio में जो भी background noise होगी वो remove हो जाएगी और इसमें जो noise removal है उसकी quality वेपट के noise removal quality से जादा bitter होती है और ये भी एक reason है कि मैंने इस app को list में दूसरे number पे रखा है अब अगर आप यहाँ पे imported track पे क्लिक करेंगे तो आपको ये कुछ options मिल जाएंगे तो यहाँ से आपको effects की option पे क्लिक कर देना है और आप आपको यहाँ कई सारे voice effects की options मिल जाते हैं अब इन effects की खास बात यह है कि इसमें कई सारे audio features को एक साथ combine करके तब ये voice effects बनाए गए हैं जैसे अगर आप यहाँ customize पे क्लिक करेंगे तो यहाँ आप देख सकते हैं कि कितने सारे effects की settings को मिला के तब ये post tone का जो voice effect है वो बनाया गया है जैसे यहाँ पे देखिए noise gate, compressor, chorus, distortion, equalizer और reverb इन सारे options को particular settings पे रखके तब ये post tone का effect create किया गया है इसका मतलब अगर आप अपने audio में इन सारे effects को apply करेंगे तब जो voice आएगा वही same quality का audio आप यहाँ post tone पे एक click करके भी obtain कर सकते हैं तो अब इन में से जो भी effects आपकी audio की theme को shoot करते हैं वो आप simply एक click में apply कर सकते हैं और इसके बाद यहाँ पे click करके आप अपनी audio को save कर सकते हैं अब इसके बाद जो number one audio editor है वो है Lexis audio editor और इसको मैंने number one इसलिए रखा है क्योंकि इस app में ना तो आपको इतने सारे features मिलते हैं कि आप confused हो जाओ और नहीं इतने कम मिलते हैं कि आप ठीक से audio editing ना कर पाओ यानि जो effects आपको YouTube audio editing के लिए चाहिए होती है वो सारे effects आपको इस app में मिल जाते हैं और उसके अलावा इसका interface बहुत ही ज़ादा simple और easy to use है तो कोई भी इस app में बहुत अच्छी quality की audio editing कर सकता है और यही reasons हैं जिसकी वज़े से मैंने इसको number one पे रखा है और कई बार क्या होता है कि बहुत सारे audio editing apps में जो final edited audio होती है उसकी quality काफी ज़ादा degrade हो जाती है original audio से लेकिन ऐसा Lexus audio editor में बिलकुल नहीं के बराबर होता है तो यह भी एक reason है कि audio editing apps में मैं इसको हमेशा top priority देता हूँ अब इस app की मैंने पूरी tutorial वीडियो बहुत अच्छे से बनाई हुई है तो अगर आप इस app के सारे features के बारे में बहुत detail में अच्छे से जानना चाहते हैं तो आप इस वाले वीडियो को जाके देख सकते हैं बाकि आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा और हम मिलेंगे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए गुट बाई